Welcome my new video. इस वीडियो में मैं आपको क्लियर करने वाला हूं कि यदि आप ग्रेजुएशन करने जा रहे हैं, यानी आपने बारहवां कंप्लीट कर लिया है, रिजल्ट आ चुका है, अब आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, चाहे ग्रेजुएशन में आप बीए करें, बीएससी करें या बी या बीकॉम करें, इसमें आप करने के लिए जैसे कि आप जानते हैं कि जैसे हम पहले करते थे तो हमारा एक ईयर का ग्रेजुएशन होता था, यानी एक ही बार पेपर होते थे। अब कई सारी यूनिवर्सिटी ने पेपर को दो बार कराना स्टार्ट कर दिया है, जिसमें दो बार का मतलब होता है मेजर और माइनर सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना और पेपर आपके सेमेस्टर वाइज होने लगे हैं। तो इस कंप्लीट वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि मेजर माइनर क्या है, कौन-कौन से विषय यानी सब्जेक्ट लेना चाहिए और ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आपको ग्रेजुएशन क्यों इम्पोर्टेंट ये वीडियो रहने वाली है। तो बस आप इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। और हमारे पास काफ़ी सारे कमेंट आए हैं कि मेजर में कौन सा सब्जेक्ट लें जो आसान हो या माइनर में कौन सा सब्जेक्ट लें जो हमारे लिए आसानी से पढ़ सकें। ग्रेजुएशन आपको जरूर करना चाहिए। ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन पर मैंने एक कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक आपको हमारे कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, जाकर वह वीडियो भी जरूर एक बार देखना। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ग्रेजुएशन। जिसे कि आप जानते हैं ग्रेजुएशन आप कर रहे हैं तो अब आपकी ग्रेजुएशन को होगा, अब जो प्रोसेस है अगर आप ग्रेजुएशन करेंगे तो वो ग्रेजुएशन आपकी चार साल का होने वाला है और पोस्ट ग्रेजुएशन करेंगे तो वो आपकी एक साल का होगा। ग्रेजुएशन का मतलब होता है जैसे कि मान लीजिए आपने बीए या बीएससी बीकॉम इन तीनों में से कोई भी एक ग्रेजुएशन किया, उसका पोस्ट ग्रेजुएशन क्या होगा, जैसे अगर आप बीए करेंगे तो उसमें करेंगे आप एमए, अगर आप बीएससी करते हैं तो आप करते हैं आप एमएससी, बीकॉम करेंगे तो आप करेंगे एमकॉम। ये हमारी पोस्ट ग्रेजुएशन होते हैं। अब पोस्ट ग्रेजुएशन को एक साल के लिए कर दिया गया है और ग्रेजुएशन को चार साल के लिए। अगर मैं पहले बात करूँ शिक्षा नीति सन दो हज़ार बाईस की, तो उसमें ग्रेजुएशन हमारा तीन साल का था और पोस्ट ग्रेजुएशन एक दो साल का था। तो कुल मिला को आपको पाँच साल अपने देने ही थे, तो पाँच साल को जगा कर आपको चार साल ग्रेजुएशन में कर दिया, एक साल आपका पोस्ट ग्रेजुएशन में कर दिया गया है। अब यहाँ पर आपको जो सब्जेक्ट लेने होंगे माइनर या मेजर में आपको चार सब्जेक्ट सेलेक्ट करने होंगे। मान लीजिए आपके पास हिंदी है, इंग्लिश है, इकोनॉमिक है, पॉलिटिक्स साइंस है, ये हमारे हो गए। मान लीजिए यदि आप बीए करते हैं तो बीए में हमारे जो सब्जेक्ट रहेंगे वो एग्जाम्पल के लिए जैसे हिंदी, इंग्लिश, संस्कृति, अर्थशास्त्र, पॉलिटिक्स साइंस या इकोनॉमिक हमारे सीमा चुका, इस तरह के सब्जेक्ट होंगे। इनमें से आपको तीन सब्जेक्ट आपको मेजर सेलेक्ट करने होंगे जो आपको सरल लगते हो या जिनको आप आसानी से पढ़ सकते हो, और एक सब्जेक्ट आपका माइनर रहेगा। माइनर आपको एक बार छोड़ देना होगा, लेकिन मेजर सब्जेक्ट आपके कंपलसरी रहेंगे, तीन सब्जेक्ट आपके कंपलसरी रहेंगे। वह डिपेंड करता है कि यहाँ पर कि आप किस सब्जेक्ट में ज़्यादा अच्छे हो या आप किस सब्जेक्ट को लंबे समय तक चला सकते हो। आप चाहते हैं कोई एक सब्जेक्ट छोड़ना जो हम केवल पढ़ सकें, जिसमें पास हो सकें, आप केवल उसी सब्जेक्ट को मेजर में सेलेक्ट कीजिए और वह सब्जेक्ट आपको बाद में छोड़ देना पड़ेगा। यानी आप अगर बीए कर रहे हैं तो आपको इनमें से चार सब्जेक्ट सेलेक्ट करने होंगे। ये प्रोसेस रहेगा हमारा बीएससी। बीएससी में जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी, ये हमारे हो गए बीएससी में। बीएससी में आपको भी तीन सब्जेक्ट लेने होंगे, एक सब्जेक्ट मेजर माइनर का होगा जिनमें से आप हिंदी, इंग्लिश ले सकते हैं। इकोनॉमिक में भी ऐसे ही होगा जिसमें कि आपको तीन सब्जेक्ट मेजर लेने होंगे और एक सब्जेक्ट आपको माइनर लेना होगा, उनमें से आप कोई भी एक सब्जेक्ट छोड़ सकते हैं। ये था एग्जाम्पल के लिए कि आप मेजर और माइनर क्या है या इनमें ग्रेजुएशन कैसे कर सकते हैं। तो आप तो आपको ये मेजर और माइनर वाला कंफ्यूजिंग अगर मन में कोई डाउट रह गया हो तो नीचे में कमेंट करिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। इससे पहले भी मैं कई सारी वीडियो बना चुका हूँ, उनको आप हमारे नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, नहीं तो लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सारी वीडियो देखकर बताना कमेंट करके कैसी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो नीचे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय हिंद।